Hello children, in previous lecture we will discuss about the exercise chapter number two. मैंने उसका एक पेपर सेट तैयार किया था कल के वीडियो में और मैंने उसके हर एक बच्चे के पास सेंड कर दिया था। काफ़ी बच्चों ने उस पेपर को सॉल्व किया, उसका आंसर दिया, लेकिन कुछ बच्चों ने अभी उसको सॉल्व नहीं किया है। तो आप चैप्टर नंबर टू का हिस्ट्री जल्द से जल्द सॉल्व करके मेरे पास सेंड कीजिए, क्योंकि आज आपका मैं चैप्टर नंबर थ्री का एक्सरसाइज लेके आया हूँ। पिछले वीडियोस में मैंने आपको चैप्टर नंबर थ्री पढ़ाया था दिल्ली सुल्तान्स के बारे में, दिल्ली सल्तनत के बारे में, दिल्ली एम्पायर के बारे में, कई नाम है, जिसे सबसे पहले गुलाम वंश ने राज किया है, आफ्टर that खिलजी वंश, after that Tughlaq, after that Sayyid and last on Lodi. ठीक, इन पाँच वंशों ने राज किया है दिल्ली में। जिस दिल्ली को बनाया था तो कभी तोमर शासकों ने, जिन्हें पृथ्वीराज चौहान ने हराकर पृथ्वीराज चौहान अपना वहाँ सल्तनत इस्टेब्लिश किए हैं, जिन्हें आप चौहान चौहान कहते हैं, चौहान वंश। इसके बाद आपको मैंने बताया था कि किस प्रकार यहाँ मोहम्मद गोरी आया है। मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को तराइन के वार में डिफीट किया और उसके बाद यहाँ अपना राज कायम किया है। उसी मोहम्मद गोरी ने, गोरी के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस दिल्ली सल्तनत को आगे बढ़ाया और उसको फिर आगे अन्य राजाओं ने बढ़ाया है। ये सब मैंने डिस्कस किया। आप साथ ही साथ मैंने बताया था कि आपके दिल्ली सल्तनत का सबसे महान शासक अलाउद्दीन खिलजी रहा है। इसके कार्य बड़े अच्छे रहे हैं और किस प्रकार इसके अच्छे रहे हैं मैंने एक दो पॉइंट आपको वीडियो में डिस्कस किया हूँ। अलाउद्दीन खिलजी के बाद मैं आपको गयासुद्दीन तुगलक का नाम बताया था कि नहर निर्माण करने वाला। साथ ही मैंने आपको मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में बात किया और सबसे बड़ी बात मैंने फिरोज शाह तुगलक के बारे में बात किया। आपको दो शासकों पे, दो एम्परर पे स्पेशल ध्यान देना होगा। उसमें पहला है अलाउद्दीन खिलजी खुद और दूसरा है मोहम्मद बिन तुगलक, क्योंकि आपकी बुक में मोहम्मद बिन तुगलक का भी अच्छा खासा एडमिनिस्ट्रेशन डिस्कस किया गया है, इसलिए आपको उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। दो शासकों के बारे में याद रखना। फिरोज शाह तुगलक आप थोड़ा बहुत याद रखिएगा, क्वेश्चन बन सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको ये बताया है कि पूरे दिल्ली का सबसे मैं महान शासक फिरोज शाह को कहता, लेकिन बस एक कमी की वजह से मैं इसे महान शासक नहीं कहता, और वो कमी ये थी कि ये अपने नेचर में बड़ा सेकुलर था। जितने भी कार्य किए हैं केवल और केवल माउंटेन्स के लिए किए हैं, इसी वजह से ये अपने लाइफ में सेकुलर रहा है, इसी वजह से इसे मैं बहुत बड़ा महान शासक नहीं कह पा रहा हूँ। क्लियर? डिस्कस किया मैंने सैयद वंश खिज्र खान के बारे में, डिस्कस किया मैंने आपको लोदी के बारे में, बहलोल लोदी के बारे में, सिकंदर शाह लोदी और इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी तक लाकर मैं उसे ख़त्म किया आपके चैप्टर्स को। आगे मैं वहीं से मुगल एम्पायर इस्टेब्लिश करूंगा, मुगल एम्पायर पढ़ाऊंगा, क्योंकि यहीं पे आके बाबर ने लोदी को, इब्राहिम लोदी को ख़त्म कर दिल्ली सल्तनत को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया।
उसके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में मैंने डिस्कस किया कि सबसे ऊपर सुल्तान था, फिर उसके पीछे सूबेदार थे, फिर और इक्ता व्यवस्था क्या है, ये सब मैंने डिस्कस किया। साथ ही आपको मैंने कुछ टैक्सेस के बारे में डिस्कस किया है। जो बच्चे मेरा वीडियो नहीं देखे होंगे वो बच्चे वो वीडियो देखेंगे और उस वीडियो को देखने के बाद मैं आज आपके लिए आठ क्वेश्चन लेकर आया हूँ, इसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Question number one, which ruler first establish his capital at Delhi? कौन सा पहला रूलर था जिसने दिल्ली को अपना कैपिटल बनाया? मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आपको खुद क्वेश्चन समझ के करना होगा। From which country did Ibn Battuta travel to India? Ibn Battuta के बारे में मैंने बताया था, यही इब्न बतूता वो हिस्टोरियंस हैं जिसने मोहम्मद बिन तुगलक जैसे शासक को मैड एम्परर बोला, मैड सुल्तान बोला, पागल सुल्तान कहा। इब्न बतूता ने उनका इतिहास लिखा है, मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में काफ़ी कुछ लिखा है, मेडाइवल हिस्ट्री के बारे में काफ़ी कुछ लिखा है। तो आप इब्न बतूता के बारे में मुझे बताएंगे which country. बस साठ क्वेश्चन है, दोनों साठ है, first and second. Question number third, what is meant by the internal and external frontiers of the Sultanate? बहुत बार आपके बुक में ये वर्ड आया, इंटरनल और एक्सटर्नल फ्रंटियर्स कौन थे, फ्रंटियर्स कौन थे, इंटरनल इंटरनल। आपको ये दोनों वर्ड डिफाइन करना है कि इंटरनल फ्रंटियर्स किसको कहते हैं थे और एक्सटर्नल फ्रंटियर्स किसे कहते थे। ये क्वेश्चन नंबर थ्री है। <clears throat> Question number four, write a short note about Alauddin Khilji. बहुत डिस्कस किया अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, काफ़ी कुछ इनके दिल्ली सल्तनत के बारे में मैंने डिस्कस किया, तो उसको लेकर आप एक शॉर्ट नोट तैयार कीजिए। आखिर मैं अलाउद्दीन खिलजी को दिल्ली सल्तनत का सबसे ग्रेट सुल्तान क्यों कहता हूँ, इसको एक शॉर्ट नोट तैयार कीजिए फिफ्टी वर्ड्स में। Question number next, what was the impact of the Mongol invasion on the Delhi Sultanate? Alauddin Khilji जब यहाँ सुल्तान बना था, उससे पहले बलबन वगैरह सुल्तान थे, इल्तुतमिश थे। उसी समय सेंट्रल एशिया में कहा जाता है ख्वारिज्म को ख़त्म करके मंगोल इस्टेब्लिश हुए थे और उन मंगोलों को इस्टेब्लिश किया था चंगेज खान ने। क्लियर? चंगेज खान जब तक था तब तक सब कुछ ठीक ठाक था, लेकिन जिस दिन चंगेज खान मरा उस दिन तमाम मंगोलों ने कई बार भारत पर अटैक किए, कई बार किए। कहा जाता है सबसे ज़्यादा बार अटैक तो अलाउद्दीन खिलजी के समय हुआ है। तो वही पूछ रहा है what was the impact, क्या इम्पैक्ट पड़ा मंगोल जो भारत में एंट्री किए हैं दिल्ली सल्तनत में। क्लियर हो ना, आप लिखिएगा इसको। Next one, name some taxes in Delhi Sultanate. Delhi सल्तनत के कुछ टैक्स बताना है, सिंपल छोटा question. Why were the Delhi sultans interested in cutting down forest? क्यों इंटरेस्टेड थे कटिंग डाउन फॉरेस्ट में, ये मैंने डिस्कस किया है आपके लेक्चर में, समझाया भी हूँ, इसको दीजिएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर लास्ट है, who defeat the Tomar Rajput and when? किसने तोमर राजपूत को डिफीट किया और कब किया? ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। तो आठ क्वेश्चन है जिसमें काफ़ी इस बार मैंने कुछ साठ क्वेश्चन बनाए हैं, बट लॉन्ग क्वेश्चन थोड़े कम ही बनाए, दो तीन ही क्वेश्चन लॉन्ग है। क्वेश्चन नंबर थ्री थोड़ा लॉन्ग है, क्वेश्चन नंबर फोर थोड़ा लॉन्ग है, फाइव लॉन्ग है, बस तीन ही क्वेश्चन लॉन्ग है, बाकी फाइव तो आपका ईजी है, छोटे छोटे क्वेश्चन है।
क्योंकि मैं सोच रहा था आप इसको सॉल्व कर लीजिए, जब छोटे छोटे क्वेश्चन इनके बारे में जानकारी हो जाएगी तो इसके बाद मैं फिर एक मॉडल पेपर चैप्टर थ्री का फिर बनाऊंगा और उसमें मैं आपको फाइव लॉन्ग क्वेश्चन दूंगा। आप ये छोटे छोटे क्वेश्चन थोड़ा करिए, इससे मैं समझ जाऊंगा कि आप कहाँ तक इस चैप्टर को समझे हैं, क्या आप में प्रॉब्लम हो रही है और किस प्रकार आप इस क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। आपके लिखे हुए आंसर्स को देखकर मैं नेक्स्ट वीडियो में इसी चैप्टर नंबर थ्री का लॉन्ग क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, पाँच छः, इसमें तो दो दिए, दो तीन दे दिया हूँ, लेकिन फाइव और six question next chapter next video में मैं अपलोड करूंगा, आप उसको देखिएगा। क्वेश्चन स्टोरी ध्यान में रखिएगा, अगर स्टोरी आपको ध्यान में रहता है, कुछ पॉइंट्स ध्यान में रहते हैं, कुछ हेडिंग ध्यान में रहते हैं, कुछ नाम ध्यान में रहते हैं, तो आप बड़े आराम से किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन बने बड़े आराम से सॉल्व करेंगे। और मैं आपको बता दूं, हिस्ट्री बहुत इजी सब्जेक्ट है। अगर आप इजी लैंग्वेज में इसे स्टोरी टाइप समझेंगे तो निश्चित तौर पे ये सबसे अच्छा सब्जेक्ट माना गया है तैयारी के व्यू से। अच्छा खासा आपको स्टोरी पता, अच्छा खासा आप उसमें कुछ ऐड करके लिख सकते हैं उस सुल्तान के बारे में अगर आपने कुछ पढ़ा है तो ये सब आपके आंसर में क्लैरिटी देगा। क्लियर है? तो ये आठ क्वेश्चन है, आप इसे नोट डाउन करिए और इसे सॉल्व करिए। मैं खुद क्लास सेवन का क्लास टीचर हूँ, मैंने बता दिया है आपको, तो मैं हर एक बच्चे के पास ये homework सेंड कर दूंगा। जितना जल्दी हो सके आप इसका मुझे आंसर दीजिए। कल मैंने अपलोड किया था चैप्टर नंबर टू का, उसका अभी तक पेपर कई लोगों ने मुझे दिया नहीं, homework किया नहीं, उसका कीजिए और चैप्टर नंबर थ्री को सॉल्व करके एज सून एज पॉसिबल जितना जल्दी हो सके आप इसका आंसर मेरे पास भेजिए। आप इसका आंसर मेरे पास आ जाएगा, सभी बच्चों का आंसर मेरे पास आ जाएगा, मैं उनको देखूंगा किस प्रकार लिखे हैं। फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं चैप्टर नंबर थ्री का लॉन्ग क्वेश्चन बनाऊंगा और उस फिर आगे वीडियो में मैं तीनों चैप्टर का एक्सरसाइज कराऊंगा। सिंपल कहने का मतलब है आपका चैप्टर नंबर थ्री पे रोका गया है क्लास और चैप्टर नंबर थ्री तक हम लोग बार बार रिवीजन करेंगे और क्वेश्चन की तरह, क्वेश्चन के माध्यम से हम उस चैप्टर को और क्लैरिटी के साथ समझेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर नंबर थ्री के लॉन्ग क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करके जल्द से जल्द मेरे पास इसका आंसर भेजिए। Okay, thank you.